Hello guys, welcome to my channel Ghumakkad hotelier. मैं रमेश, आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट। सो गाइस, आज बस ऐसे ही आ गए हैं हम यूट्यूब में एक पोस्ट डालने के लिए। तो अभी मैं हूँ अपने होटल के पास, वो पीछे दिख रहा है। सो अभी ड्यूटी क्लोज हुई है मेरी, अभी टाइम हो रहा है 6 o'clock। तो यहाँ से मैं अपने अभी जाऊँगा एकोमोडेशन में, जो कि आज कार हुई है हमारी ख़राब। तो अभी मैं वॉकिंग जा सकता हूँ, बाय मेट्रो भी जा सकता हूँ, बट आज जाऊँगा वॉकिंग। और एक मेरी पोस्ट भी, एक वीडियो भी डल जाएगी। सो मैं वेट कर रहा हूँ यहाँ से, और आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहाँ का जो क्रिक टावर है, सो क्रिक टावर भी मेरे पीछे ही दिख रहा है। अभी रेड लाइट के बाद हम हाईवे, अभी टाइम 6 हुआ है तो फिर पैदल पैदल जा सकते हैं। तो करीब है यहाँ से 2-3 किलोमीटर। तो मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे, अभी बिना मास्क के अलाउ नहीं किया है, बट सारा काम चल रहा है यहाँ पे। सो अभी देखते हैं कितना टाइम कितना क्या है। तो आप मेरे बैक साइड देख सकते हैं, अभी रेड लाइट लगी हुई है, कहाँ है, रेड हुई है तो शायद ग्रीन हो गई है। हाँ, ग्रीन हो गई है। अभी यहाँ से निकलते निकलते करीब 2-3 किलोमीटर वॉकिंग है, तो मैं सोच रहा हूँ वॉकिंग ही चले जाऊँ, खाली इतना टाइम लगाना वेस्ट करना है 100 रुपये, जो कि 5 दिरहम काफ़ी होता है। आप जब भी दुबई आए तो दुबई घूमने की बहुत अच्छी अच्छी जगह हैं, जैसे कि यहाँ पे जुमेरा बीच है। अभी मैं तो गया नहीं हूँ, लेकिन बहुत अच्छी जगह है और आप जाओ वहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरा घूमने की जगह है डेजर्ट सफारी। डेजर्ट सफारी भी बहुत अच्छी जगह है। सो आप डेजर्ट सफारी में यहाँ से आप बुकिंग करा सकते हैं, जो कि 40 से 50 दिरहम, 50 से 60 दिरहम के आसपास लगता है। तो आप 50 दिरहम के बीच में घूम सकते हैं, इंडिया के हिसाब से 1000 रुपये। तो आप डेजर्ट सफारी जो आपको खुद पिकअप करेगी गाड़ी, जहाँ पर आप रह रहे हैं, जहाँ पर आप पीजी में रह रहे हैं या फिर कोई भी एरिया में आप रह रहे हैं, वहाँ से गाड़ी पिकअप करेगी। Then उसके बाद ही आपको डेजर्ट सफारी, then वहाँ का बेली डांस और बहुत सी सारी चीज़ें, डिनर भी साथ में रहता है वहाँ पे 50 दिरहम में। सो एक बार जब भी आप दुबई आए तो डेजर्ट सफारी भी घूम सकते हैं, बहुत अच्छी जगह है। यहाँ की एरिया जो है, एक है बुर दुबई। बुर दुबई भी अच्छी जगह है क्योंकि वहाँ पे एक मंदिर है, तो जो हिंदू आस्था में रहते हैं, हिंदू आस्था को ज़्यादा वो करते हैं, तो वहाँ पे टेम्पल है एंड गुरुद्वारा है। सो बुर्ज खलीफा भी, ये सॉरी बुर्ज दुबई भी बहुत अच्छी जगह है। बुर्ज दुबई में एक मीना बाज़ार है, जैसे कि अपने इंडिया में काफ़ी सारी मार्केट रहती है दिल्ली में, सो ऐसे एक मीना मार्केट है, मीना बाज़ार, उसमें भी अच्छी शॉपिंग कर सकते हैं। और तो तीसरी घूमने वाली जगह है बुर्ज खलीफा। बुर्ज खलीफा बहुत अच्छी जगह है। बुर्ज खलीफा में आप सामने से जाएंगे तो वहाँ पे दुबई मॉल भी, जो पूरे दुनिया का सबसे बड़ा मॉल है, और दुबई मॉल भी वहाँ पे है। सो आप दुबई मॉल भी घूम सकते हैं। साथ ही साथ वहाँ से बुर्ज खलीफा जो कि पूरे वर्ल्ड में। एक चीज़ और है कि जैसे यहाँ पे हम लोग रेड लाइट का टाइम रहता है, वो जो ज़्यादा सबसे ज़्यादा हाइस्ट है 3 मिनट से ज़्यादा कोई भी रेड लाइट से ऊपर नहीं जा सकती। Then जो छोटी रेसिडेंशियल वाली एरिया जो है वहाँ पे 1 मिनट 1.5 मिनट ये चीज़ रहता है। लेकिन जो मेन हाईवे है उस पर रहता है, मेन हाईवे जो कि जैसे मेरे पीछे आप देख रहे हैं, इसमें 3 मिनट लगभग रहता है। तो 3 मिनट जो मतलब ज़्यादा भसड़ वाली रोड है। और तो ये देख रहे हो अभी रेड लाइट लगी हुई है, इसके बाद ही हम जाएंगे आगे। और मैं आज अकेला ही हूँ और आज मेरी ड्यूटी क्योंकि इस टाइम पे अकेली थी। जब तक हम ड्यूटी करते हैं, ड्यूटी के साथ साथ हम अपनी एक कोई यूट्यूब में वीडियो डालते हैं, तो इसी के लिए मुझे आज वॉकिंग यहाँ से जा रहा हूँ। ऐसा कोई इसका बड़ा रीज़न नहीं है, बाय मेट्रो भी जा सकते थे एंड कार्ड भी साथ में, कार्ड भी है मेरे पास, लेकिन मैं जाना चाहता हूँ वॉकिंग और एक वीडियो भी मेरी बन जाएगी। सो यहाँ का जो लोकल एरिया है, ऐसा तो है नहीं कि मैं कुछ घूमने के लिए आया हूँ यहाँ पे, और साथ में जॉब भी ज़रूरी है। तो और दूसरा आप साइकिलिंग देख सकते हैं यहाँ पे, जो बंदा भी साइकिलिंग करेगा, ये ग्रीन कलर की जो साइकिल जैकेट है ये बहुत ज़रूरी पहननी है, जिससे, और हेलमेट है, इसमें पकड़ा तो नहीं है, लेकिन इसे यहाँ की पुलिस पकड़ती है तो इसको 400 दिरहम यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो अभी मेरे सामने है डे टू डे और एक मॉल है काफ़ी अच्छा, तो पता नहीं गए नहीं है, लेकिन बहुत बड़ा है और प्राइसेस भी ठीक रखे हैं। एक बार राउंड मारा था। तो हम जा रहे हैं अभी डे टू डे एक मॉल है, इसको देख लेते हैं क्या हैप्पी हॉलीविन। तो मॉल के अंदर तो गए कुछ खास है नहीं और बहुत सारा महंगा है। तो और पीछे लिखा भी है, आप 100 दिरहम स्पेंड करते हैं तो आपको एक सैनिटाइज़र एंड मास्क फ्री रहेगा। बट 100 दिरहम मीन्स की 2000 रुपीज़ कौन करेगा इतना, रहने दो भैया। <laughs> हम बिना सैनिटाइज़र अपने पास रखे रहते हैं, वैसे भी 5 दिरहम का हम खरीद सकते हैं, बहुत अच्छी बात है।
और अच्छा खासा है इस एरिया में, कुछ इतना बोल भी नहीं सकते कि दुबई आओ। और यहाँ पे मेरा मानना तो यह है कि दुबई में आप आते हैं तो आपको होटल बुक कराने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी पीजी ले सकते हैं 500-600 दिरहम में, जो कि मतलब 12,000 रुपये आसपास होते हैं इंडिया के। तो वहाँ पे आप अपना थोड़ा सा पैसा बचा सकते हैं, क्योंकि एक बेड आप पीजी टाइप में ले सकते हैं। और यदि आप ऐसा करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और वो पूरे मंथ के लिए 500 दिरहम जो है आप पूरे मंथ के लिए दे रहे हैं। और आप कभी भी टूरिस्ट वीज़ा से आए तो एक मंथ के लिए आए। और घूमने की जगह यहाँ पे डेजर्ट सफारी मैंने आपको बता दी है। एंड दुबई मॉल काफ़ी बड़ा है, दुबई मॉल आप देख सकते हैं, पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा है, बुर्ज खलीफा। एंड तीसरा आता है हम डेजर्ट सफारी, जुमेरा बीच और ममजार बीच जा सकते हैं, ममजार बीच भी बहुत अच्छा है। सो ट्राई करो एक बार, काफ़ी अच्छा है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे आप अपनी सबसे मेन चीज़ें, यहाँ पे कोई क्राइम नहीं है। क्राइम में आप कुछ भी यहाँ पे, जैसे कि एग्जांपल किसी को हम छेड़ नहीं सकते, हम क्या सॉरी कोई भी किसी को छेड़ नहीं सकता है, then किसी के साथ गलत नहीं कर सकता। बट यह है कि प्राइसेस आपको जो दुकान के हैं उसमें कोई रेट लिस्ट नहीं लिखी हुई है। सो जो आप ग्रोसरी से सामान लेते हैं उसके जो प्राइसेस है उसमें कुछ लिखा नहीं होता है, तो आपको जो ग्रोसरी वाला बोल रहा है उतना ही आपको मार्केट सामान देना पड़ेगा, पैसे देना पड़ेंगे। और अब सांस भी फूल लिया, तो काफ़ी चल गए यार। अब तो पैर में भी दर्द हो रहा है, कुछ मेरे अंगूठे में प्रॉब्लम चल रही है आजकल, तो कुछ टाइम के लिए मुझे लगता है कि कम चलना पड़ेगा। सोच रहा हूँ मेट्रो ले लूँ, बट कोई नहीं, अभी 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर और बचा होगा। आज जाते हैं एक मॉल में और आज बात करते हैं आईफोन 12 प्रो की, 12, और उसके प्राइसेस जानते हैं और इंडिया के प्राइसेस देखते हैं कि कितना दुबई के मोबाइल में डिफरेंट है। और मुझे काफ़ी लोगों के मैसेज है कि दुबई में मोबाइल के प्राइसेस क्या हैं। तो अभी जाते हैं कैरी फॉर करके एक ऐप मॉल है, तो वहाँ पे आईफोन शायद रहते हैं। तो मैं एक बार रेट भी मालूम करता हूँ और कंफर्म करता हूँ कि कितने का है और इंडिया के हिसाब से कितना डिफरेंट है। सो फर्स्ट एंट्री करते हैं हम मॉल में। सो गाइस मैं पहुंच गया हूं अल गुलेर सेंटर और यहां से हम जा सकते हैं इसके अंदर जो आउटलेट है कैरी फॉर आउटलेट। सो हम जा रहे हैं एंट्रेंस नंबर 5 और यहाँ मालूम करते हैं आईफोन के प्राइसेस। एंड थोड़ा सा कैमरा हिला होगा तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। सो यहाँ से हम चले जाते हैं अंदर इनसाइड। सो यहाँ पे देखते हैं कैरी फॉर, और यहाँ से सिक्योरिटी मुझे देख रही है, कैमरा चेक है, तो करते हैं इससे बात। यहाँ पे काफ़ी सारे आउटलेट हैं मोबाइल के। सो फर्स्ट दिख रहा है ई मैक्स, एंड ई मैक्स को हम चेक करते हैं और इसमें लिखा हुआ है 12 आईफोन 12 प्रो। तो सबसे पहले आईफोन 12 प्रो के प्राइस देखते हैं। तो जाते हैं अंदर। सो गाइस हम अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो प्राइसेस लिखे हुए हैं ये है एप्पल वॉच सीरीज 6 और इसके प्राइसेस हैं टोटल 1269, 1269 पे दरम इसका प्राइस है। और ये एप्पल वॉच सीरीज 6 है। तो दूसरा हम देखते हैं, ये भी है आईफोन 12 प्रो और ये 128 GB है एंड इसका जो प्राइस है वो 5000 दिरहम एंड 128 GB। साथ ही साथ ये है आईफोन 12 और इसका जो प्राइस है वो है 4200 दिरहम।
सो हम इन दोनों फ़ोन को देख सकते हैं। अभी दूसरा आउटलेट में जाके हम, जैसा कि आपने देखा अभी मेरे जो इस मॉल में आया और मैंने यहाँ पर आईफोन 12 एंड 12 प्रो के जो प्राइस पूछे। सो आईफोन 12 के जो रेट हैं वो है 4200 दिरहम, जो कि इंडिया के हिसाब से पड़ते हैं 84,000 रुपीज़। एंड दूसरा था आईफोन प्रो, उसका प्राइस था 5000 दिरहम। सो टोटल इंडियन रुपीज़ के हिसाब से 1 लाख रुपीज़। और आगे देखते हैं अभी कोई दूसरा आउटलेट में जो कि प्राइसेस सेम है या फिर कुछ, एक बार चेक करते हैं। सो अब जा रहे हैं हम कैरीफोर, जो कि एक आउटलेट है और कैरीफोर का लोगो दिख रहा होगा आपको। कैरीफोर में जाके प्राइस मालूम करते हैं आईफोन 12 एंड 12 प्रो के। सो देखते हैं, let's see. Guys अभी कैरीफोर में गए थे और कैरीफोर में जो भी प्राइस था, कैरीफोर में एक भी आईफोन नहीं था और बहुत मेहनत करके पहुंचा था कैरीफोर तक, लेकिन वहाँ पर आईफोन नहीं था। और दूसरा कि चलो एक तरफ से मार्केट का रेट तो मालूम लगा कि दुबई में जो आईफोन के प्राइस हैं वो किस रेंज में है। तो जो पहला था आईफोन 12, उसका प्राइस था 84,000, जो कि यहाँ के हिसाब से 4200 दिरहम होता है। एंड अदर 12 प्रो, उसका प्राइसेस भी डिफरेंट था, वो 5000 दिरहम। तो 5000 दिरहम में मीन्स इंडिया के 1 लाख रुपीज़। सो ठीक था, इतना बुरा भी नहीं। अभी हमें मार्केट के रेट तो मालूम लगे। सो अब मुझे नहीं पता कहाँ से निकलना चाहिए, बट मैं आगे से निकलूँगा।
और बहुत थक गया हूँ मैं चलते चलते। अभी तो ऐसा भी हो रहा है मास्क के अंदर कि हंस रहे हैं या गुस्से में, कोई पता नहीं लग रहा, बस आंखें आंखें दिख रही है। सो देखते हैं कोई और आउटलेट मिलता है और उसमें प्राइसेस पता लगता है। सो ओके, सो गाइस कैसी लगी मेरी जानकारी जो कि आईफोन और आईफोन इंडिया के लिए है, आईफोन 12 प्रो। तो मुझे बताएं और कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसी लगी मेरी वाली वीडियो। और ये इसी वीडियो के लिए मैं काफ़ी वॉकिंग चला। So please guys support me and subscribe and share please. Thank you so much, bye.